तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है, उसमें लॉगिन हो जाना है और अपने यूट्यूब चैनल को भी लॉगिन कर लेना है और उसे डेस्कटॉप मोड में ओपन कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर अपने यूट्यूब चैनल पर चले जाना है और प्रोफाइल पर चले जाना है और your channel पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर सेकंड ऑप्शन, यदि मैं जूम करूँ तो नीचे से सेकंड ऑप्शन ये देखिए दोस्तों, ठीक है, ये वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों अभी आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, लेआउट, ब्रांडिंग और बेसिक इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन पर आपको क्लिक करना है। मैं थोड़ा जूम करता हूँ और अभी आपको यहाँ पर दिख रहा होगा बेसिक इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन यहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे क्लिक करोगे और क्लिक करने के बाद में गाइस अब आपको यहाँ पर नीचे दिख रहा होगा चैनल URL. मैं थोड़ा जूम करता हूँ, ये देखिए चैनल URL दिख रहा होगा आपको यहाँ पर, ये देखिए चैनल URL आपको दिख रहा है, ठीक है। तो ये यूट्यूब की तरफ से हमें पहले से मिला हुआ रहता है। एक और ऑप्शन दिख रहा होगा set a custom URL for your channel. दोस्तों ये हमें दोस्तों तभी मिलता है जब हमारे यूट्यूब पर सौ सब्सक्राइबर हो जाते हैं, सब्सक्राइबर हो जाते तब हमें ये मिल जाता है दोस्तों। और दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट बात है, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा कि दोस्तों अभी मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। तो क्या करना है, सबसे पहले हमें इस पर हम क्लिक कर देंगे, ठीक है। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो अभी आपको यहाँ पर नीचे दिख रहा होगा, ये देखिए दोस्तों, ये यूट्यूब ने मेरा Custom URL पहले से बना के रेडी कर दिया है, ठीक है। क्योंकि इस नाम का दोस्तों कोई और चैनल नहीं है, इसलिए मुझे Custom URL मिल गया है दोस्तों। कि मेरा जो चैनल है उसका जो नाम है वो भी यूनिक है और इस नाम का कोई और चैनल नहीं है और ना ही कोई Custom URL पहले से बना हुआ है, इसलिए मुझे मेरा Custom URL मिल गया है। दोस्तों मैं एक बात आपको बताना चाहूँगा, Custom URL दोस्तों तभी मिलता है जब आपके चैनल का नाम यूनिक हो और आपके चैनल पर सौ सब्सक्राइबर हो गए हो दोस्तों, और आपका चैनल एक महीना पुराना हो दोस्तों, तभी आपको Custom URL मिलता है दोस्तों। मुझे मेरा Custom URL इसलिए मिल गया था क्योंकि मेरा जो चैनल का नाम था वो था यूनिक दोस्तों, इसलिए। अब हम सेट कैसे करते हैं ये बता देता हूँ। अभी आपको यहाँ पर Custom URL का ऑप्शन दिख रहा होगा और हमें हमारा Custom URL मिल चुका है दोस्तों। यदि हम उसे और आगे कुछ लिखना चाहते हैं या कुछ उसे और अच्छा बनाना चाहते हैं दोस्तों, तो हम यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है, तो वहाँ पर जाके हम और उसमें कुछ परिवर्तन कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं और अपना Custom URL बना सकते हैं दोस्तों। तो हमारा सिंपल Custom URL हमें मिल चुका है। तो मैं तो दोस्तों मैं इस पर पब्लिश का ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर अभी आपको दिख रहा होगा कि हमारा Custom URL रेडी हो चुका है। के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर दूंगा तो यह हमारा आपको नीचे ऑप्शन दिख रहा होगा चेंजेस पब्लिश, तो हमारा Custom URL सेट हो चुका है। अब हम इसे किधर भी शेयर कर सकते हैं। तो I hope आपको ये इन्फॉर्मे वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको पता चल गया होगा कि Custom URL कैसे सेट करते हैं दोस्तों। तो वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऑप्शन को ज़रूर प्रेस कर देना ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।